प्रिय दर्शकों, आपने ये वृक्ष अधिकतर गार्डन, बगीचे, सरकारी स्कूल या सरकारी स्थानों पर देखा होगा और कहीं-कहीं इसकी खेती भी बहुत तादाद में की जाती है। तो इस वृक्ष में एक मीठी मीठी सी खुशबू या सुगंध आती है, इसके कारण इसको बगीचे या गार्डनों में लगाया जाता है। परंतु इसके औषधीय गुण भी बहुत सारे होते हैं जिनके बारे में हम लोग नहीं जानते और इसको ऐसे ही फुलवारी के रूप में देखते हैं और जानते हैं। तो इस वृक्ष के बारे में आज हम बताने वाले हैं कि इसमें कौन-कौन सी औषधीय गुण होते हैं जिसके कारण हम कई सारी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। तो इस जानकारी को अपने मित्रों और दोस्तों को शेयर करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल पर आयुर्वेदिक और जड़ी बूटियों की जानकारी प्रोवाइड की जाती है। तो इस वृक्ष को हम कनक चंपा, मुस्कंद, परिव्याधि, थाली पत्र के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसके पत्ते भिन्न भिन्न आकार के और बड़े बड़े होते हैं। एक पत्ता एक थाली के बराबर होता है। कहीं कहीं शादी ब्याह में या फंक्शन में इस पत्ते में खाना भी खिलाया जाता है, इसलिए इसको थाली पत्र के नाम से भी जाना जाता है। ये एक फिसलने वाला ऊंचा वृक्ष होता है जिसकी लंबाई 15 से 18 मीटर तक हो सकती है। इसका रंग राख के रंग के समान होता है। इसके कोमल हिस्से का हल्का सा भाग रुएदार होता है। इसके पत्ते भिन्न भिन्न आकार के होते हैं। इन पत्तों की लंबाई 15 से 30 सेंटीमीटर हो सकती है और इसकी चौड़ाई भी 15 से 35 सेंटीमीटर हो सकती है। इसके ऊपर वाला भाग थोड़ा चिकना और पीछे का भाग थोड़ा रुएदार दिखाई देता है। इसके फूल सुगंधित और सफ़ेद, स्वतंत्र या जोड़े में होते हैं। इसकी फलियां 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी होती हैं। इसके बीज दबे हुए और पतले होते हैं। इसका फल काफ़ी समय तक पेड़ों पर ऐसे ही लटका रहता है। ये वृक्ष अधिकतर हिमालय के नीचे वाले हिस्से में और पहाड़ियों पर करीब 4000 मीटर की ऊंचाई तक ये पाया जा सकता है। बंगाल, मणिपुर, उत्तर कर्नाटक में ये काफ़ी तादाद में पैदा होता है। वैसे तो ये भारतवर्ष के सभी हिस्सों में ये कहीं-कहीं पाया जाता है। इसका फूल स्वाद में कड़वा, कसैला, पौष्टिक और मृदुविरेचक होता है। ये कृमियों का भी नाश करता है। ये कफ, प्रदाह, रक्त संबंधी तकलीफों में पेट दर्द, जलोदर का ये निवारण करता है। जख्म, कुष्ठ, मूत्राशय संबंधी तकलीफों में तथा कैंसर जैसे भयंकर बीमारी में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके पत्तों के ऊपर के वीट या रोएं घाव का खून बंद करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसके फूल पौष्टिक बतौर काम में प्रयोग लाते हैं। इसके फूल को छिलका जलाकर कमल के साथ पीसकर छोटी माता की फुंसियों में पीप एवं रक्त को रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है।
कई लोगों के जब सिर में दर्द होता है तो वो दवा खाना अच्छा नहीं समझते, तो ऐसे में आप इसके पत्तों को तोड़ लें और इसका चटनी बना लें। इसमें आप नीलगिरी के पत्ते भी पीस लें और आप इसका चटनी बनाकर सिर पे लेप कर देते हैं तो आपका सिराशूल या सिर दर्द समाप्त हो जाता है। कहीं भी आपके अगर चोट लग जाती है तो खून निकलने लगता है, तो आप ऐसे में इसके पुष्प या पत्तों को तोड़कर और उसकी चटनी बनाकर वहाँ बांध देते हैं तो खून निकलना बंद हो जाता है। मौसम बदलने पर आपको खांसी, जुकाम या बलगम जैसी समस्या हो जाती है और श्वास नालिका में सूजन हो जाती है, छिलन हो जाती है, जिसके कारण आपको सांस लेने में तकलीफ पैदा होती है। तो आप इनके पत्तों को और इसकी छाल को ले लें और इसको काढ़ा बनाकर आप सुबह शाम इससे गरारे करें तो आप देखेंगे कि आपके गले की सूजन भी उतर जाती है और दर्द में काफ़ी आराम होता है। डायरिया में भी आप इसके पत्तों का यूज कर सकते हैं। आप इनके पत्तों को थोड़ा सा पीस लें और इसमें दो गिलास पानी डालकर इसका मिश्रण तैयार कर लें। जब इसका पानी आधा रह जाए तो आप इस मिश्रण में आप भुना हुआ जीरा मिलाकर और पेट दर्द वाले व्यक्ति को पिला देते हैं तो उसको डायरिया और पेट दर्द में बहुत ही आराम होता है। इसी प्रकार कनक चंपा के पत्तों का यूज लिकोरिया जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए भी आप कर सकते हैं। अभी तक आपने जाना कि कनक चंपा का प्रयोग कौन-कौन सी बीमारी में आप कर सकते हैं। अगर आप इसका सेवन किसी विशेष बीमारी में करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी चिकित्सक या आयुर्वेदिक डॉक्टर की निगरानी में या उसके सलाह अनुसार आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो वैसे तो इसके अभी तक कोई साइड इफ़ेक्ट या नुकसान बताए नहीं गए हैं, फिर भी किसी ने इसका उपयोग किया हो, अगर उसका दुष्प्रभाव दिखाई पड़ा हो तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम अपने जो मित्र हैं उनको इसका बारे में बता सकें और उनसे सचेत कर सकें। तो ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद।